दोस्तों आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं अगर आपके पास LG का smart TV है आप उसमें screen mirror करना चाहते है अपने smartphone का तो इस वीडियो में हम देखने वाले किस तरह से screen mirroring कर सकते हैं सिंपल साप्रोसेस मात्रट्र दो तीन स्टेप में आप ऐस्क्रीन म्रेविटिंग को इसली कर सकते हैं तो आईए इस वीडियो में देखते हैं उसे पहले चैनल पर नवी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए सबसे पहले TV को on कर लेना है उसके बाद आपके पास जो smartphone है जो mobile phone के setting में जाना है connection and sharing वाले option पे click कर देना है click करने के बाद आपको नीचे स्क्रोल करने के बाद wireless display का option दिख जाएगा उसके click करना है यहाँ पे wifi enable कर लेना है उसके बाद जो भी model है आपका TV का यहाँ पे show होने लगेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा TV लगा हुआ इसलिए बहुत सारा model देखने को मिल रहा है आपके यहाँ एक ही model आएगा simply उस model पे click करना है तो आप TV में देखेंगे कुछ इस तरह का connectivity का option देखने को मिल जाएगा यहाँ पे one time allow करने का option आता है and deny करने का तो simply one time आपको allow कर देना है उसके बाद आप जब भी इस mobile से इस TV में screen reading करेंगे तो आपको allow करने का option नहीं आएगा यहाँ पे allow करते ही आपका जो phone का screen है वो आपके TV पे देखने को मिल जाएगा जो भी चीज़े यहाँ पे चलाएंगे phone में वो सारी चीज़े आपके TV में देखने को मिल जाएगा तो easy way में आप अपने phone से screen mirror कर सकते हैं अपने LG के smart TV में यह process के थुरू आपके पास कितना भी smart TV पुराना हो अपने LG के smart TV में आपके पास अगर other brand के phone है उसमें भी same process होता है बस जो screen mirror का नाम होता है वो अलग लग नाम से देखने को मिलते हैं यहाँ पे मैं आपको so कर दे रहा हूँ आप इस नाम से अपने phone में उस option को search कर ले यही process करके आप अपने TV को connect कर सकते हैं तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कर दीजिए अगर हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लिए क्यूंकि मैं इसी तरह का टेक रिलेटेड वीडियो आप सभी के लिए लाता रहता हूं तो चलिए मैं मिलता हूं इसके अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार गुडबाए